आज के इस वीडियो में हम लोग यातायात संकेत traffic sign के बारे में बात करेंगे। उससे पहले एक छोटी सी घटना याद आई तो चर्चा करूँगा। विद्यालय में एक छोटा सा बच्चा आया अपनी दीदी को बुलाने, जो क्लास सेवन्थ में पढ़ती थी। बोले बच्चा बोला कि दीदी, भैया का रोता हुआ आया कि भैया का एक्सीडेंट हो गया और ये जो राइट हैंड साइड उसका गाल काफ़ी फट गया। बड़ा ही दुख हुआ और कहना चाहता हूँ कि जो हमारी युवा पीढ़ी है, जब बाइक पर बैठती है तो उसे ये लगता है कि आज फर्राटा ही भरना है। हमें अपने इस जोश को डिस्ट्रक्टिव नहीं, क्रिएटिव बनाना चाहिए। हमारे इस युवा जोश को हम कुछ रचनात्मक करें, ऐसा ना करें कि जो हमारे लिए ही सरदर्द, हमारे लिए ही नुकसानदायक बने। चलिए आज के इस वीडियो में हम लोग traffic sign के बारे में बात करेंगे कि कौन-कौन से traffic sign होते हैं और उनको हमें किस तरह समझना है और उनका किस तरह पालन करना है, बहुत ही ज़रूरी। तो सबसे पहले पेडेस्ट्रियन क्रॉसिंग, यानी जिसे कहते हैं जेब्रा क्रॉसिंग, जहां पैदल यात्री सड़क को पार करते हैं। तो जो पैदल यात्री हैं वो यहीं से सड़क को पार करें और जो वाहन पर हैं प्लीज़ आप अपने वाहन की स्पीड को थोड़ा हल्का कर लें। दूसरा स्कूल, तो जहाँ स्कूल्स होते हैं इस प्रकार का साइन होता है, बोर्ड लगा होता है और यहाँ आप अपने वाहन की स्पीड धीमे कर लें, क्योंकि बच्चे हैं, ना समझ हैं, छोटे होते हैं, उनको इतना ज्ञान नहीं। ये हमारी जिम्मेदारी है कि हमारा वाहन संतुलित हो, किसी प्रकार की अप्रिय घटना ना घटे। स्पीड ब्रेकर, तो ये चिन्ह होता है और हमें पहले से ही, कभी कभी क्या होता है हमारी गाड़ी की स्पीड बहुत अधिक होती है, स्पीड ब्रेकर हम देखते नहीं तो ऐसे हम दुर्घटना के शिकार हो जाते हैं। स्पीड ब्रेकर का साइन है, हम पहले से ही अपने वाहन को कर लें। लेकिन लोग बेवजह जगह जगह खुद का स्पीड ब्रेकर बनवाते हैं तो शासन इस पर रोक भी लगाते हैं। यू टर्न, आगे से यू टर्न लेना है, ये साइन होता है। यहाँ पर अपनी स्पीड को थोड़ा हल्का कर लें, अन्यथा समस्या हो जाएगी। नो पार्किंग, ऐसी जगह जहां नो पार्किंग का बोर्ड लगाओ, आप पार्क गाड़ी बिल्कुल मत करें, इससे लोगों को असुविधा होती है। अगर आप गाड़ी लगाते हैं तो आप निश्चित ही आपका चालान कटेगा, आप मुसीबत में रहेंगे, आपको असुविधा होगी। राइट हैंड कर्व, ये साइन होता है, ये हमें बताता है कि हमें सीधी तरफ यहाँ राइट हैंड मुड़ना है। इस यहाँ पर भी हम अपने वाहन का जो गति है वो थोड़ा धीमा कर लें। और ये जो स्टॉप है यहाँ तो रुकना ही रुकना है। टी जंक्शन, अभी पिछले दिनों जब गोष्ठी हुई और जिलाधिकारी महोदय ने जब गोष्ठी की तो वहाँ जो इस पीडब्ल्यूडी विभाग के जो हमारे अधिकारी थे उन्होंने बताया कि सबसे ज़्यादा जो एक्सीडेंट होते हैं वो टी जंक्शन पर होते हैं, क्योंकि लोगों को पता नहीं होता है कि इधर उधर से कोई वाहन आता है स्पीड में और दुर्घटना का शिकार होते हैं। और ये अक्सर गाँव से जुड़े होते हैं। तो टी जंक्शन अगर है वहाँ पर आप दोनों तरफ देख लें और तभी सड़क को क्रॉस करें। दूसरा नैरो ब्रिज, तो आगे पतला ब्रिज मिलेगा, वहाँ दो वाहन एक साथ नहीं निकल सकते, तो ऐसी जगह देखकर ये साइन है सिंगल वाहन निकालें। रेलवे क्रॉसिंग, यहाँ पर रेलवे क्रॉसिंग है और इसको आप जानकारी कर लेंगे यहाँ से आपको किस तरह निकलना है या रुकना है अगर फाटक लगा है। और दूसरी बात, कहीं कहीं मानव रहित रेलवे क्रॉसिंग होती है तो वहाँ पर देख लें इधर उधर कोई ट्रेन ना हो। एक्सीडेंट हॉटस्पॉट, जहाँ अधिक एक्सीडेंट होते हैं, दुर्घटनाएं अधिक होती हैं, वहाँ पर ये चिन्ह लगाया जाता है जिससे लोग सतर्क हो जाएं। और हॉर्न प्रोहिबिटेड, ये ज़्यादातर अस्पताल या स्कूल्स के बाहर होते हैं, वहाँ पर आप हॉर्न ना बजाएं बेवजह। और क्या कहें, युवा पीढ़ी जो नया जोश होता है, ऐसे ऐसे हॉर्न लेकर आते हैं, हूटर लेकर आते हैं कि लोग बेवजह डर जाते हैं। तो कृपया ये ऐसे हूटरों से बचें और इन नियमों का पालन कर एक जिम्मेदार नागरिक होने का परिचय दें।